आज का वीडियो देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि दुनिया की जितनी भी बड़ी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है, सबकी नजर भारत पे है। एक काफी बड़ी खबर आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं भारत और साउथ कोरिया से जुड़ी हुई। तो हम इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखेगा। तो जैसा कि साल 2022 में भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्टर में काफी बड़ी ग्रोथ देखी गई है। आज वो दौर है कि भारत के अंदर आईफोन के सभी नए लेटेस्ट मॉडल्स का प्रोडक्शन किया जा रहा है। अकेले 2022 में भारत ने 2.5 बिलियन यूएस डॉलर के आईफोन्स को भारत से बना करके एक्सपोर्ट किया है। और खबरों की माने तो 2023 के मिड तक भारत के अंदर आईफोन के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को भी भारत में शुरू किया जाएगा। इनमें लगने वाले कई कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स को भी भारत में ही तैयार किया जाएगा। लेकिन ये तो बात हो गई भारत और यूएस की। बात करें हम साउथ कोरिया और भारत के बारे में, तो जैसा कि आपको पता होगा सैमसंग ने बुधवार को अपने नए मोबाइल फोन S23 को लॉन्च किया है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब ये फोन भारत में इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, बल्कि इसका प्रोडक्शन भारत में शुरू हो रहा है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस काम में देरी होने की संभावना बिल्कुल नहीं है। सैमसंग की ऑलरेडी भारत के अंदर कई यूनिट चल रही हैं, जहां पर सैमसंग का ऑफिशियली कहना है कि मेक In India के तहत भारत में सैमसंग गैलेक्सी S23 का प्रोडक्शन किया जाएगा Noida factory के अंदर। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी के जो भी मोबाइल फोन्स भारत में सेल किए जा रहे हैं, उसका काफी बड़ा हिस्सा Vietnam से इंपोर्ट किया जाता है। लेकिन अब ये डिपेंडेंसी इंपोर्ट से कम हो रही है और भारत में ही इनका प्रोडक्शन शुरू किया जा रहा है। और सैमसंग की इसी सीरीज से एक खास बात सामने निकल के आई है कि लास्ट ईयर यानी 2022 में सैमसंग S22 ultra ने अपने स्मार्ट लुक और हाई क्वालिटी कैमरा के चलते भारत ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में एक बहुत अच्छी पहचान बनाई है। और S23 को तो और ज्यादा अपग्रेड किया गया है, जिससे इसकी सेल भी इंटरनेशनल मार्केट में काफी ज्यादा बढ़ने वाली है और सैमसंग अब भारत में ही इसका प्रोडक्शन शुरू कर रहा है। वहीं भारत के पेश किए गए बजट में भी बताया गया है कि भारत में स्मार्टफोन को बनाने के लिए जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट है, चाहे वो लेंस हो, कैमराज हो, इन सभी के ऊपर भी जो इंपोर्ट ड्यूटी है उसको हटाया जाएगा। इससे भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में काफी बड़ा बूस्ट देखने को मिलेगा। और सैमसंग के जिस फोन को भारत में बनाने का काम शुरू किया जा रहा है, इसकी कीमत पचहत्तर हजार रुपए से लेकर के डेढ़ लाख के बीच में रहेगी, जिसमें 200 मेगापिक्सल का एक एडवांस कैमरा दिया गया है। ये कैमरा हाई रेजोल्यूशन प्रोसेसिंग के साथ काम करेगा, जो कि 100x जूम आसानी से कर सकता है। हम ओवरऑल इस रिपोर्ट को समझे तो अब भारत में चाहे आईफोन हो, सैमसंग हो या फिर दुनिया के किसी भी ब्रांड का सबसे लेटेस्ट मॉडल, सभी का प्रोडक्शन भारत में शुरू हो चुका है। इस लिस्ट में सैमसंग का नाम पीछे था, आज फाइनली सैमसंग ने भी अपने इस नाम को ऊपर कर लिया है। सैमसंग की तरफ से लिए गए इस डिसीजन के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। भारत कैसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।